जय हिंद, आप सभी का आपका अपना YouTube channel Nucleus Aviation Centre पर स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Aircraft Tires के Construction part के बारे में, क्या-क्या होते हैं और उसके क्या-क्या मीनिंग होते हैं। तो ये सारी बातें हम इस वीडियो में करेंगे। जैसा कि हमने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि Aircraft Tires क्या होता है, Aircraft Tires क्या होता है, Type of tire क्या होते हैं, वर्क क्या होता है इस टायर का, Construction part क्या-क्या होता है टायर का। फिर लास्ट में हमने बताया था पिछले वीडियो में कि टायर के Marking कैसे की जाती है, मैन्युफैक्चरर द्वारा हमें क्या-क्या बताया जाता है टायर के बारे में, ये सारी बातें हमने पिछले वीडियो में किया है। आज हम बात करेंगे जो Construction part है, जैसे कि आपका ट्रेड एरिया हो गए, rib हो गए, Tread block, Grooves, sips, ये सारी बातें जो यहाँ पे बीड हो गया, बीड Chaffers, ये सारी बातें हम लोग आज इस वीडियो में इसके बारे में करेंगे कि क्या-क्या होता है, इसके क्या-क्या मीनिंग होते हैं। ठीक, तो ये वीडियो हमारा Landing Gear के ऊपर लास्ट वीडियो होने वाला है। जिसने भी अभी तक हमारा Landing Gear के ऊपर पूरा वीडियो नहीं देखा, जरूर जाकर देखें। हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका पूरा वीडियो का लेक्चर लिंक दे रखा है। टोटल लेक्चर आपका, टोटल लेक्चर Landing Gear के ऊपर Lecture 8 है। टोटल 8 लेक्चर आप जरूर जाकर देखें। I guarantee आपको बहुत ही बेनिफिट मिलने वाला है इस वीडियो लेक्चर से, इस सारे वीडियो लेक्चर से। टोटल लेक्चर आपका 8 है, तो जरूर जाकर देखें। और हम लोग इसके बारे में जो बात करेंगे वो ऑडियो फॉर्म में होगा, ठीक है। जैसा कि हमने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि हम लोग जो बात करेंगे Construction part के बारे में वो सारा ऑडियो के फॉर्म में होगा। तो चलिए अब ऑडियो फॉर्म में हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Aircraft tyre. Aircraft tyre are of two type. First one is tubeless tyre, second one is tube tyre. Tubeless tyre and tube tyre क्या होता है, ये सारा डिस्कशन हमने पिछला वीडियो में किया हुआ है। जिसने भी नहीं देखा वो जरूर जाकर देखें। और अभी हम यहाँ पूरा फोकस करेंगे Construction part के बारे में कि क्या-क्या होता है, उसका मीनिंग क्या-क्या होता है। तो थोड़ा सा ब्रीफली डिस्कशन करते हैं कि हमने पिछले वीडियो में क्या किया है, लेकिन आपको अच्छी तरह समझना है तो ज़रूर पिछला वीडियो को जाकर देखिए आप। Aircraft tyre provide a cushion of air that absorb the shock, the whole aircraft weight, and it acts like a support system to whole aircraft body, and it accept a variety of static and dynamic stresses. क्योंकि पूरा का पूरा लोड जब लैंड कर रहा होता है एयरक्राफ्ट, ठीक है, जब ग्राउंड पे रनवे पे खड़े होते हैं तो पूरा का पूरा लोड आपका एयरक्राफ्ट व्हील आपके Landing Gear पे होता है। पूरा जिम्मेदारी आपका एयरक्राफ्ट के व्हील Landing Gear पर होता है। कितना सेफली, कितना सेफली टेक ऑफ, कितना सेफली रनवे पे रन करेगा, ये सारा चीज़ किसके ऊपर जिम्मेदारी होती है, किसके ऊपर रिस्पॉन्सिबल होता है, ये आपका एयरक्राफ्ट व्हील। तो आप समझ सकते हैं कितना बड़ा रोल है इसका किसी भी एयरक्राफ्ट के लिए। तो आगे हम डिस्कस करते हैं कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में, जो आपका Aircraft Tire की क्या-क्या मेन मेन प्रॉपर्टीज़ है। ये तो पहला तो पहला ये शॉक एब्जॉर्ब करता ही करता है। और भी क्या प्रॉपर्टीज़ है जो आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका डीसी एग्जाम के अगर व्यू से देखें हम तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये तीन पॉइंट है कि आपका क्या लिमिट होगा उसकी landing speed, static load, dynamic load. क्योंकि हम लोग जानते हैं हर किसी का अपना एक क्षमता होता है, अपना एक लिमिट होता है, वैसे ही आपका टायर का भी है। तो इसकी लैंडिंग स्पीड जो लिमिट होती है अप टू 402 किलोमीटर पर आवर होती है। स्टैटिक लोड की जो होती है वो 22 नॉट अप्रॉक्स आपका 20,000 के जी के आसपास। और डायनेमिक लोड जो आपकी इसकी स्ट्रेंथ होती है आपका 33 नॉट मीन्स 30,000 के जी के आसपास आपका ये इसकी स्ट्रेंथ होती है।
अब हम बात करेंगे Construction part के बारे में। Aircraft Tires की Construction part में क्या-क्या होता है, कहाँ-कहाँ इसकी पोजीशन होती है, ठीक है, किसे हम क्या कहते हैं, किसका क्या यूज़ है, किसका क्या मीनिंग है, ये सारा हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे Construction part में क्या-क्या होता है। पहला आपका tread area, bead, rib, bead chaffers, Innerliner, side wall, tread block, chord body, grooves, flippers, sips, shoulder and etcetera. और भी बहुत सारी चीज़ें होती है जो हम लोग आगे डिस्कस करने वाले हैं। वन बाय वन एक एक के बारे में जानेंगे कि इसका क्या मीनिंग है, क्या यूज़ है, ठीक है। मैं Construction part को पूरा डिस्कस करूँ इससे पहले आप एक बार देख लीजिए फिगर कि कैसा होता है, क्या-क्या इसमें होता है, किसकी क्या पोजीशन होती है, वो आप देख लीजिए। आपका फिगर में दिख रहा होगा ये आपका क्या है, टायर है, ठीक है। सबसे ऊपर में आपका क्या है, ट्रेड एरिया। फिर आपका जो बीच में एक स्लिपरी आपका जो लाइन आया हुआ है उसको क्या कह रहे हैं, रिब कह रहे हैं। उसके बगल में जो है उसको क्या कह रहे हैं, Tread block. उसके बीच का जो गैप है उस गैप को हम लोग क्या कह रहे हैं, ग्रुप्स। फिर उसके बाद जो आपका यहाँ पे एक लाइनिंग बना हुआ है छोटा छोटा सा, उसको हम लोग क्या कह रहे हैं, sips. फिर उसके जिसके ऊपर लाइनिंग ये बनी है उसे हम क्या कह रहे हैं, शोल्डर। फिर उसके आगे आपको तीन कलर के दिख रहे होंगे, आपके तीन कलर के बैंड दिख रहे होंगे। पहला है आपका रेड, आपका ब्लू, फिर आपका ग्रीन है, फिर आपका एक वाइट है। ये सारा चीज़ क्या होता है, ये आपका कॉर्ड होता है, कॉर्ड बॉडी इसको कहते हैं, ठीक है। इसे हम फ्लैट, इसे हम बेल्ट भी कहते हैं, ठीक। तो हम लोग जानेंगे इस कॉर्ड के बारे में कि क्या-क्या कॉर्ड होता है, किसका क्या पोजीशन होता है, किसका क्या मीनिंग होता है, कौन सा कॉर्ड किस चीज़ के लिए काम आता है, ठीक है। फिर आपको यहाँ नीचे में आपको दिख रहा होगा एक बीड और बीड चैफर। बीड क्या होता है, ठीक है, ये सारा हम डिस्कस कर रहे हैं। बीड चैफर क्या होता है, हम लोग इसका यूज क्यों करते हैं, किस लिए करते हैं, ये सारा हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को आगे देखिए। पहला टर्म है आपका ट्रेड एरिया। ट्रेड एरिया क्या होता है, वो सारा पार्ट Aircraft Tires का वो सारा पार्ट जो आपके ग्राउंड में टच करते हो, ठीक है। चाहे वो एयरक्राफ्ट खड़े हो रनवे पर, चाहे वो एयरक्राफ्ट रनवे पे दौड़ रहे हो, चाहे वो लैंडिंग के लिए जस्ट आ रहे हो और टच करेगा उसके ग्राउंड, तो जो एरिया, जितनी एरिया उसकी टच होगी ग्राउंड से, या फिर यूँ कहें टच में रहेगी, वो सारा एरिया को हम कहते हैं ट्रेड एरिया। और जनरली जो इसमें आपका ट्रेड एरिया में होते हैं वो आपके रिब होते हैं, tread block, grooves, sips and shoulder, ये सारे पार्ट जो है आपके ट्रेड एरिया के अंदर आते हैं। दूसरा टर्म है आपका apex strip. It is a triangular piece of stiff rubber which is fitted onto the bead core to taper the rigid bead into the flexible body plies in the side wall. Bead heel and toe. Bead heel हम किसे कहते हैं? It is called the outer edge of the bead and bead toe it is called the inner edge of the bead. ठीक है, हम लोग आउटर एज जो होते हैं बीड के उसे हम क्या कहते हैं, बीड हील, और इनर एज को क्या कहते हैं, bead toe. Flipper strip, a strip of material which is wrapped around the bead bundle and filler to add support and help taper the assembly into the side wall.
यहाँ पर जो हम वर्ड यूज कर रहे हैं बिड एंड बिड चेफर, इसका मतलब समझते हैं क्या होता है, बिड क्या होता है, बिड Chaffers क्या होता है। देखिए बिड होता है स्टील वायर का क्या होता है, एक बंडल होता है, ठीक है। यहाँ पर नंबर ऑफ बंडल लगभग आपका तीन से चार बंडल होते हैं जो आपके एयर, डायरेक्ट कांटेक्ट में एयरक्राफ्ट व्हील के होता है। जो टायर के जो पोर्शन होते हैं बीड, वो आपके डायरेक्ट किसके कांटेक्ट में होते हैं, एयरक्राफ्ट व्हील के। और ये बंडल आपका किससे बना होता है, स्टील वायर से। और ये जिसके ऊपर जो रबर की कवरिंग होती है, ठीक है, इसे ही हम कहते हैं बिड Chaffers या कहते हैं Chaffers, ठीक है। तो हम लोग क्या कहें, रबर की जो कवरिंग होगी, इस पर लेयरिंग होगी इस बीड के ऊपर, उसे हम क्या कहेंगे, बिड चैफर। तो आप समझिए कि बिड और बिड Chaffers क्या होता है। Innerliner, हम समझते हैं Innerliner क्या होता है। जैसा कि आपको हमने पिछले वीडियो में दिखाया था कि आपके एयरक्राफ्ट टायर के अंदर क्या होता है, एक लाइनिंग बनी हुई होती है, एक लैमिनेट किया हुआ होता है जो आपके पतली पतली लाइन अंदर में बने होते हैं। अब उसके मतलब समझते हो होता क्या है। Innerliner क्या होता है, इस sheet of special rubber laminated to the inside of the aircraft tyre. इसका काम क्या होता है, it is work to ensure retention of pressure when the tyre is inflated, ठीक है। इन्फ्लेटेड मतलब हम लोग समझते हैं क्या होता है, आपका एयर को फील्ड करना, उसे हम क्या कहते हैं, इन्फ्लेशन। अब हम समझते हैं कि शोल्डर क्या होता है। एयरक्राफ्ट टायर की कंस्ट्रक्शन में जो शोल्डर पार्ट होता है वो क्या होता है। शोल्डर आपकी क्या होता है, एक area, it is the area on the side of the tyre between the side wall and the tread. जो आपको फिगर में दिखाया गया था Tread block एंड आपके साइड वाल, तो इसके बीच का जो एरिया होता है वो हम क्या कहते हैं, उसे शोल्डर कहते हैं।
नेक्स्ट टर्म है आपका वेंटिंग होल। वेंटिंग होल क्या होता है, the hole through which gas is vented from the inside of the carcass plies. Balance maker, a balance maker consisting of a red dot and is affixed on the side wall of the tyre above the bead to indicate the light weight point of the tyre. ये क्या होता है, एक रेड डॉट को कंसिस्ट करता है, कहाँ लगा होता है, साइड वाल के पास, जो आपका क्या इंडिकेट करता है कि लाइट वेट पॉइंट किस जगह पर है, किस एरिया पर है टायर। ये किसके हेल्प से पता चलता है, बैलेंस मेकर के द्वारा, जो रेड डॉट को कंसिस्ट करते हैं।